कॉम्प्लेक्स, ठीक है। कॉम्प्लेक्स आयन में जाने से पहले आप लोगों के लिए क्वेश्चन है। कॉम्प्लेक्स पढ़े है ना, कोऑर्डिनेशन Chemistry वाला पार्ट याद है? हम लोग वहां एंट्री ले रहे बेटा, पर वहां जाने से पहले क्वेश्चन याद आ गया, इसका आंसर दो तो चार आना मिलेगा। इन what, इन, अब बोला आप लोग हम कहां फंसा दिए बेटा, कहां फंसा है बता। गधा फॉर्मूला में फंसा है, पता है फॉर्मूला मालूम है बेटा? भूल गए। नीचे वाला बोले सुना ही नहीं है, हेल्प कर दे, चलो हेल्प कर देते। नीचे वाला बेटा सिल्वर क्लोराइड है, ठीक है, और ऊपर वाला टॉलेंस रिएजेंट आपका ये होता है Ag NH three whole two plus. चलो जवाब दो। एक दिन एक हस्बैंड अपने वाइफ से पूछा कि तुम हर जगह ए जी ए जी करके बुलाती, ए जी सुनो ना, ए जी इधर आओ, ये ए जी का मतलब क्या होता है? तो बोले छोड़ो रहने दो, बेइज्जती हो जाए। बोले नहीं नहीं बता ही दो, तो देखो अच्छा नहीं लगेगा, सब पूरा बाहर जाते हैं तो फुल फॉर्म में बुलाएंगे अबे गधा अबे गधा, तो शॉर्ट में बोलते ए जी इधर आओ। <laughs> जोक था, आजा बोल बेटा आंसर वो किसका, इसका किडनी तोड़ देंगे तेरा, एसपी। हाँ पूरा बोल तो परफेक्ट आंसर। यही तो तुम लोग का गड़बड़ है बेटा, हमेशा बोलते खुल के बात कर, बात रखेगा, देख बात अच्छा है नहीं होगा Hybridisation. आयनिक कंपाउंड में Hybridisation कहां खोजने बैठ गए आप? अब तो कोवैलेंट पढ़ रही है, भी पकड़ में होना चाहिए, कहां पकड़ना कहां नहीं बेटा, समझे? एजीसीएल में Hybridisation नहीं होगा क्योंकि वो आयनिक है। आइए ये तो है, इसका बात कर, आप बोल जो चाहिए हेल्प चाहिए बोल। लास्ट सेल में कितना चाहिए? जो कॉपर है वही एजी है, जा हिंट्स दे दिया, कॉपर के नीचे एजी बैठा हुआ है। ए, सुनो रे, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल में Hybridisation निकालना ना ऐसा होता है गधेड़े। बोल कोऑर्डिनेशन नंबर सिल्वर, किसका Hybridisation मांगा है? सिल्वर का ना। कोऑर्डिनेशन नंबर तो निकालना आता है ना, नंबर ऑफ पड़ोसी कितना है बोल? दो, मतलब एसपी खत्म।
पर किसका बोली थी वो तो बोल, इसका अच्छा ऐसा इधर देखो उधर बोल रही बेटा, इसको देख उसको बोलेगी। बात समझ में आया बेटा आप लोगों को? तो यानी कि सुन ले, इस बार अपना हथियार कौन है? Coordination number. पिछली बार अपना हथियार कौन था? स्टेरिक नंबर या इलेक्ट्रॉन पेयर। इस बार अपना हथियार कौन है? Coordination number. हम लोग कोऑर्डिनेशन नंबर से पता करेंगे कि Hybridisation क्या होगा। ठीक है, यहां तक आओ बातचीत शुरू करते हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर पढ़ एक बार, पढ़े। आपके एग्जाम में जो सबसे ज्यादा खेल पूछेगा यहां पूछेगा, और जब यहां पूछेगा तो दो सवाल पूछेगा, Hybridisation क्या है और ज्योमेट्री क्या है। लेकिन जब यहां से पूछेगा तो सिर्फ Hybridisation पूछेगा, ज्योमेट्री, क्योंकि बेटा इसका आंसर तो फिक्स अच्छा होगा तो ऑक्टाहेड्रल ही होना है। बाकी का खेल समझ में आ रहा है? देखो तो ये बात पहले बातचीत किए थे। बोलो यहां पे कौन सा डी यूज हुआ, क्यों? लेकिन यहां कौन सा डी यूज हुआ और यहां कौन सा डी यूज होगा? इसमें भी पिरामिड है, है ना, पिरामिड बनेगा तो। और यहां पर कौन सा डी यूज, तो इसके अंदर आपका पिरामिड भी और स्क्वायर प्लेनर दोनों मौजूद है। ऑक्टाहेड्रल क्या था? स्क्वायर बाई पिरामिडल था, इसलिए दोनों होगा। ठीक है बेटा, ये क्लियर है? यानी अपना खेल किस पे चलने वाला है? बोल, कोऑर्डिनेशन नंबर पे। क्लियर है? तो सुनो, बोल बेटा,
ये जो आप ये डी टू कोऑर्डिनेशन नंबर पे S P D to और D S P two D two कैसे डिसाइड?
पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, अभी तो रूल बढ़ाएगा, अभी तो एंट्री करना बाकी है। और सुन, यहां से कैसा क्वेश्चन मिलेगा? सिंपल वाले से याद रखना, यहां से कितना क्वेश्चन पूछेगा? सात। यहां से आएगा पांच क्वेश्चन, कॉम्प्लेक्स वाले से पांच क्वेश्चन, उसमें भी वही खेल है, एक धागा खींचेंगे पीछे पीछे सारा आंसर आएगा, लेकिन वो धागा कैसे खींचना है उस पर बातचीत करेंगे। ठीक है। अच्छा, ये सारा क्वेश्चन तो आपको नोट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बेटा असाइनमेंट में भेजने वाले आप लोग को, ऐसा बनाना दो चार तो हम डिस्कस कर चुके हैं। वैसे ही बेटा यहां पर आ जाओ, ये रूल नोट कर लो आप लोग, ये क्वेश्चन नोट करेगा टॉलिन्स एजेंट वाला नोट कर ले, फायदे में रहेगा, वरना फिर फंसेगा। ये नोट कर ले, बता दे सुन, ये नोट कर ले बेटा, ये नोट करने के बाद ये रूल नोट कर लो, उसके बाद हम लोग प्रॉब्लम पे उतरेंगे, देखेंगे कैसे प्रॉब्लम बनाना है। ठीक है, आप अपना पढ़ाई का पैटर्न समझो, छोड़ दो उसके पीछे रहने दे, अब अपना पढ़ाई का पैटर्न समझ बेटा। Hybridisation एक एक कैटेगरी, अभी जिस कैटेगरी पे बातचीत की है बेटा हम लोग, वो सारा का सारा था सिंपल पॉलीएटॉमिक कोवेलेंट मॉलिक्यूल, यही है। अब कैटेगरी टू चाहो तो आप अपने नोट्स में कैटेगरी नंबर देके लिख सकते हैं, ये कैटेगरी वन हो, आप कैटेगरी टू पढ़ने जा रहे हैं। कैटेगरी टू किसमें बात करेंगे बेटा हम लोग? कॉम्प्लेक्स आयन, ठीक है। और कैटेगरी टू में कितना तरह का क्वेश्चन पूछेगा? पांच तरह का। क्या क्या पूछेगा सुन लो। आपको कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल देकर के पूछेगा कि बताओ इस मॉलिक्यूल का Hybridisation क्या है, नंबर टू ज्योमेट्री क्या है, फिर आपसे पूछेगा पैरामैग्नेटिक है या डायामैग्नेटिक है, ये सारा नोट हो गया। फिर आपसे पूछेगा उसका मैग्नेटिक बिहेवियर, एक बार इस पे बात कर ले। दो तरह का होगा, क्या क्या होगा? पैरामैग्नेटिक किसको कहोगे? वीकली अट्रैक्टेड बाय मैग्नेट। कौन होगा? जिसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, मतलब एन होगा। एन यहां पर हम लोग अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करेंगे, मतलब उसके पास एन का वैल्यू जीरो से ज्यादा होना चाहिए। और उस एन को क्या, और मैग्नेटिक मोमेंट को याद है, ये मैग्नेटिक मोमेंट है, कंफ्यूज मत होना। थोड़ी देर पहले पिछली वाली क्वेश्चन में ये मेरा डाइपोल मोमेंट था। सिंपल मॉलिक्यूल में डाइपोल मोमेंट पूछेगा, इस वाले में मैग्नेटिक मोमेंट पूछेगा। और मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला बेटा number of unpaired electron N into N minus two B M, Bohr magneton इसका यूनिट होता है। और याद रखना कि अगर पैरामैग्नेटिक है तो उसका मैग्नेटिक मोमेंट हमेशा जीरो से ज्यादा होगा, और जितना ज्यादा म्यू होगा उतना ज्यादा पैरामैग्नेटिज्म होगा। डायमैग्नेटिक क्या होगा बेटा? वीकली रिपेल्ड बाय मैग्नेट, ठीक है। इसके पास क्या होगा? मतलब एन का वैल्यू क्या होगा, मतलब म्यू का वैल्यू क्या होगा? जीरो। तो आपसे एग्जाम में आप क्या पूछेगा सुन लो, कॉम्प्लेक्स में पांच सवाल पूछेगा। एक Hybridisation, दूसरा उसका ज्योमेट्री, तीसरा कितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, चौथा पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक है, पांचवा मैग्नेटिक मोमेंट म्यू का वैल्यू पूछेगा, ठीक है। और इसी पांच का हम लोग बात करने वाले हैं। आइए शुरू से शुरू करते हैं, सिंपल से शुरू करते हैं। इस पे बातचीत तो की नहीं बेटा हम लोग, ये हो गया ना, इस पे तो बातचीत हुआ ही नहीं। आइए वैसे सुन लो, अभी जो आप लोग को प्रॉब्लम बताने जा रहे हैं वो सब सिंपल कैटेगरी में, कॉम्प्लेक्स का सिंपल कैटेगरी है। और और जो तरीका बताने जा रहे अगेन बता दे रहे, मोर देन 90% क्वेश्चन आपका इसी प्रॉब्लम से सॉल्व होगा। कुछ ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आपको थोड़ा सा वीबीटी का नॉलेज, जब हम लोग वहां चलेंगे तो उसको और डिटेल में बात करेंगे। उस कुछ को छोड़ करके सारा का सारा अभी बात करने वाला है और नियम समझ ले। आपको प्रॉब्लम बनाने के लिए पहले ये याद रखना है, पहले प्रॉब्लम बनाने का तरीका सुनो, ठीक है। सबसे पहले तो ये आपको ध्यान में रखना है। और सुन लो, अगर आपको कोऑर्डिनेशन नंबर मिल गया दो, अपने आप बन गया, तीन अपने आप बन गया, लेकिन चार तो सवाल उठेगा कि कौन है। लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर मिलने का मतलब हो रहा है कि 50% प्रॉब्लम आपका अपने आप बन गया। कैसे? मान लो कोऑर्डिनेशन नंबर चार मिला तो आधा आंसर तो बन गया ना, क्या आंसर या तो sp3 होने वाला है या बस अब उसको डिसाइड करना है कैसे होने वाला है, और वो डिसाइड करने के लिए आपको यहां कुछ नियम को फॉलो करना है। क्या है? S F L, strong field ligand. दो को याद रख, कार्बोनिल और सायनाइड, कार्बोनिल और सायनाइड या सायनिडो सायनो, अभी नाम पे कोई मतलब नहीं, ये दो को याद रख। कौन है ये? और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगैंड का काम याद रखना पंडित जी का काम होगा। जो पंडित जी का काम होगा, जो काजी साहब का काम होगा, वही स्ट्रॉन्ग फील्ड का काम होगा। क्या? शादी करवाएगा। पढ़, समझ में आया? ठीक। और याद रखना है कि अगर मेटल आपके क्वेश्चन में मेटल 4D से बिलोंग कर रहा है या 5D से बिलोंग कर रहा है तो हर लिगैंड 3D के मामले में आपको स्ट्रॉन्ग और वीक का चक्कर आएगा। 4D और 5D का मेटल होगा तो हर लिगैंड स्ट्रॉन्ग लिगैंड। ये नियम नोट किए बेटा, ये वाला पार्ट आप लोग नोट किए, इसको भी नोट कर लो, मिस हो गया, यहाँ डिस्कस छूट गया था, ये नोट कर लो, फिर आगे बातचीत करते हैं। नाम चेंज करके गधा रख देंगे, बोला सर वो तो बाय डिफॉल्ट है। चलिए शुरू करें बेटा लोग। हाँ, तब सबका ध्यान यहां चाहिए। जिस फ्लो में अभी हम लोग सिंपल मॉलिक्यूल का कैलकुलेशन किए, बस एक पकड़े सारा बनता चला गया, वैसी मामला यहां होगा। सुन लो, शुरू में थोड़ा सा आपको लॉजिक, थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, प्रैक्टिस करते करते एंड पहुंचते पहुंचते आपको एक लॉजिक, एक टेक्निक दिखने लगेगा, उससे जल्दी बनेगा सम, मतलब प्रॉब्लम। ये हो गया सब कुछ बात, ये सारा हो चुका हमारा। ये रहा क्वेश्चन, और आपके पास ये सारा सवाल पूछेगा, पांच Hybridisation पूछेगा, geometry, unpaired electron, magnetic behaviour और मैग्नेटिक मोमेंट। सबसे पहला काम जो आपका सेंट्रल मेटल होगा उसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालेंगे। चेक कर, निकालना आता ऑक्सीडेशन नंबर, जिसका निकालना उसको कितना लेंगे, चार क्लोरीन का इक्वल्स टू, क्लियर। जैसे ही आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, सॉरी ये मिल गया ऑक्सीडेशन नंबर, अब उसका आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। देखो तो बात समझ में आया कि नहीं, ये समझ में आ रहा? तो बोल किसका लिखना है, निकल का लिखना है कि निकल टू प्लस का लिखना है? और निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये होता है, what is the meaning of two plus? दो इलेक्ट्रॉन गया, कहां से दो इलेक्ट्रॉन जाएगा? लास्ट ऑर्बिट से, यहां से दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। अब जो बचेगा उसका डायग्राम, उसका डायग्राम बनाना आपको, समझो यहां पर स्टेप बाय स्टेप। और कैसे बनाना है, थ्री डी थ्री डी लिखोगे, थ्री डी के बाद खुद से फोर एस लेना है, फिर खुद से फोर पी लेना है, जरूरत पड़ेगा तो फोर डी भी लेंगे, लाइन से लेना एकदम, क्लियर। अब और डी में मेरे पास कितना इलेक्ट्रॉन है, आठ, तो चलो आठ इलेक्ट्रॉन को भरते हैं, दो तीन चार पांच छह सात आठ, भर गया आठ इलेक्ट्रॉन।
हो गया। अब आठ इलेक्ट्रॉन भरने के बाद देखोगे कि पंडित जी है कि नहीं, शादी होगा कि नहीं, बोल नहीं होगा, वैसे ही छोड़ देंगे। अब छोड़ने के बाद आपके पास लिगेंड कितना है? चार लिगेंड को चार घर का जरूरत पड़ेगा बॉन्डिंग बनाने के लिए। तो ये घर, ये दूसरा घर, ये तीसरा घर और ये चौथा घर, मिल गया चार घर। और ये चार घर में कौन कौन इन्वॉल्व है? एक एस इन्वॉल्व है और तीन मिला, सब खेल शुरू हो गया। बोल Hybridisation मतलब ज्योमेट्री, बोल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मतलब पैरा की डाया, पैरा, और मैग्नेटिक मोमेंट। बात करो, कहीं कोई दिक्कत है बोलो, दोबारा डिस्कस करेंगे। बात करो बेटा, कोई डाउट बोल। जब पैरा डाया क्या बोले थे, वापस आओ। तुम लोग जब बोलते बेटा उस टाइम तो तुम गांजा पी के बैठा था, क्या बोले थे? पैरा कब होगा और डाया कब होगा, यही होगा ना, ठीक है। और कोई सवाल बेटा? वो जो पूछना पूछ के क्लियर कर, बोल बेटा। हाँ बोल, चलो चलो यहां बोलते सब आ गया
ये फोर एस फोर भी कैसा?
यहां तक, ठीक है। तो ये किसका इलेक्ट्रॉन है? निकल का। अब देखो ये जो लिगेंड है वो निकल के साथ बॉन्ड बनाएगा ना, तो बॉन्ड बनाने के लिए कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा, अपना लोन पेयर देगा। इतना तो पढ़े ना बेटा कोऑर्डिनेशन Chemistry में कि लिगेंड अपना लोन पेयर देगा और मेटल उसको लेगा। कहां लेगा? अपने ऑर्बिटल पे लेगा। कितना यहां पर कितना लिगेंड है? हर लिगेंड एक एक पेयर देगा। एक यहां कितना क्रॉस है? तो दो क्रॉस का मतलब दो इलेक्ट्रॉन। ये ये किसका इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करवा रहे बेटा? मेटल का। और ये किसका इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करवा रहे? लिगेंड का। समझिए। तो कितना लिगेंड हमारे पास? तो हर लिगेंड कित, क्या करेगा? एक एक पेयर, एक दिया, दूसरा दिया, तीसरा दिया, चौथा दिया, हो गया। अब देखो वो चार इलेक्ट्रॉन कहां बैठा हुआ, चारों पेयर, तो एक एस में है और तीन पी में, यानी ये सब मिलकर के क्या बना? sp3। अगर sp3 तो ज्योमेट्री मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, मैग्नेटिक बिहेवियर, कोई डाउट? ठीक, बात कर, बात कर, रख सवाल रख बेटा। अच्छा, मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला क्या बताए थे बेटा? N into N plus two होना चाहिए था ना। I think वहां हम गलती की है, वहां गलती हुआ बेटा, मेरा मिस्टेक है, यस, और टाइपिंग में गलती हुआ। एन प्लस टू होगा और एन का वैल्यू कितना था? टू। तो टू, तुम लोग करेक्शन नोट किए थे क्या? देख लेना, करेक्शन कर लेना, वो प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ मेरे भी गलती से। एन प्लस टू, एन का वैल्यू टू, तो बैठाना टू आने पे कितना आएगा? आया बात समझ में बेटा?
क्लियर कर ले इस क्वेश्चन पे सब कुछ जो पूछना, क्योंकि अगले क्वेश्चन पे फिर आपको फ्लुएंसी चाहिए। शुरू करें? बोल बेटा। नहीं, अच्छा शेप तो यहां ज्योमेट्री होगा, शेप का चक्कर नहीं होगा, क्योंकि लोन पेयर का चक्कर नहीं है वैसा। ठीक है, आगे बढ़े। चलो अगला क्वेश्चन देखो, हो गया। क्या सवाल पूछेगा? ये पांच पूछेगा। बोल पहला नियम क्या करने वाले हैं? ऑक्सीडेशन नंबर बोल कितना आएगा? प्लस टू। देखो आंख से सॉल्व होगा, तो मिल गया प्लस टू। तो प्लस टू का क्या करेंगे? कॉन्फ़िगरेशन। कॉन्फ़िगरेशन में दो इलेक्ट्रॉन गया, बना, लिखेंगे ये भर गया यहां पर। अब थ्री इलेक्ट्रॉन भरेंगे, एक दो तीन चार भर, पांच छह सात आठ। भरने के बाद चेक करेंगे कि काजी साहब किस मूड में शादी करवाना है कि नहीं करवाना है। शादी होगा होगा तो चलो अब शादी करवाते हैं। तो ये तो बेटा आपके पास भरा हुआ पहले से। अब देखो तो पेयरिंग समझ में आया बेटा, ये तो वैसा का वैसे ही रह गया, ये पार्ट आपस में पेयर कर गया। ठीक, अब मेरे पास कितना लिगैंड है? अब लाइन से चार भरेंगे, एक बेटा यहां भरा, दूसरा यहां भरा, तीसरा यहां भरा, भरा चार। और ये चार कहां फिलअप हुआ? एक डी, एक एस और दो, बस। अब पूरा खेल शुरू। बोल hybridisation, geometry, unpaired electron, behaviour. कोई डाउट है तो बोलो बेटा। आगे बढ़े। तीसरा क्वेश्चन के बाद चौथा आप लोगों पे डालने वाले हैं, तो तीसरा में भी अच्छे से जो डाउट्स होगा पूछ लेना, कोई भी क्वेरीज कुछ भी दिमाग में आ रहा है पूछ लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पे। और सुन लो, अभी तक जो दो क्वेश्चन डिस्कस किया और तीसरा जो डिस्कस करने जा रहे हैं बेटा पीवाई क्यू देख, नीट में सबसे ज्यादा यही तीन क्वेश्चन पूछा है, ये तीन को सबसे ज्यादा इन तीनों को पूछा है, ठीक है। फिर से बात करते, चार है ना, चलिए ये पता करना। सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर बोल, जीरो। आप बेटा पास आउट बैच, इसलिए हम ज्यादा डिटेल पे नहीं जा रहे कि जीरो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है ना। कार्बोनिल का जीरो होगा, सब जीरो हो जाएगा, तो जीरो का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? यही होगा। इस बार तो कोई इलेक्ट्रॉन बाद नहीं जाएगा, तो देखते इस बार का इलेक्ट्रॉन कैसे भरेगा। ये है, अब देखो तो इस तरीके से भरेगा, ये डी में आठ इलेक्ट्रॉन भर दिए बेटा, ठीक है। अब बताओ काजी के साथ किस मूड में है, है ना। अब सुनो, यहां सिर्फ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयरिंग भी नहीं होगा, बल्कि एक और काम है। सोचो तो अगर ये यहां चलाएगा तो ये घर खाली हो गया, और ये फिर बीच में आ गया, रोड़ा डालेगा, हमको लाइन से चाहिए, तो क्या होने वाला समझो। यहां पर बताना सारा इलेक्ट्रॉन को फिलअप करे, बताना बोलना बेटा क्या हुआ, ये तो हो गया और ये भी इधर चले आया। अब इसके बाद कितना घर आपको ऑक्यूपाई करना है, चार, एक दो तीन चार, और ये चारों मिलकर के क्या बना दिया, एक एस और तीन पी। क्लियर मिल गया? शुरू करते हैं। बोल बेटा hybridisation sp3, geometry, unpaired electron, behaviour, बोल। खेल समझ में आया? ठीक है, ठीक। FeCO whole five बना के दिखाओ। FeCO whole five, ये पांच चीज पता करना बेटा आपको। शुरू करते हैं। बोल सबसे पहले Fe का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो। बेटा एक चीज दिमाग में बैठा ले, पता इस फैमिली को क्या कहते हैं? फैमिली का नाम बोल, मेटल कार्बोनिल। जब हम लोग कॉम्प्लेक्स चैप्टर पढ़ेंगे कोऑर्डिनेशन वाला, तब वहां पे मेटल कार्बोनिल। और बेटा एक चीज सिंपल सी बात याद रखना, जब मेटल कार्बोनिल का मामला होगा मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा जीरो ही आएगा। ठीक है, जीरो मिला। अगर जीरो है तो बोल इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखेंगे? कोई इलेक्ट्रॉन बात जाएगा नहीं, तो ये हम लोग सजाना शुरू किए बेटा। ये देख, बोलो डी में कितना इलेक्ट्रॉन? छह इलेक्ट्रॉन। ओए यहां ध्यान चाहिए। और एस में कितना इलेक्ट्रॉन? दो। बोलो क्या होगा? पेयरिंग होगा। तो बोल ये पेयरिंग करेगा, ये पेयरिंग करेगा, होगा। तो चलो पेयरिंग देखते हैं, एक दो तीन, यहां तक तो इसका पेयरिंग हुआ और ये इधर आया। आया समझ में? यानी कि अब जो हमारे पास पांच लिगेंड है, वो पांच लिगेंड यहां इलेक्ट्रॉन पांच घर ऑक्यूपाई करेगा। ये पांच का मतलब एक डी, एक एस और तीन पी। शुरू कर, बोल बेटा आंसर। DsP3 होगा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, डाया जीरो। कोई डाउट आया समझ में सबको? ठीक, चल बेटा नेक्स्ट पे आ जा। FeCN, ये पांच पता करना है। बोल ऑक्सीडेशन नंबर कितना निकाले आप लोग? प्लस टू। तो यहां पर आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू। अगर प्लस टू है बोलो पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? अब सुनो, आपका स्पीड इस लेवल पे आ जाना चाहिए कि अब वो ए आर उसके अंदर डायरेक्ट थ्री डी सिक्स मिलेगा। पकड़ में आया कि नहीं आता है? अगर थ्री डी सिक्स मिलेगा तो चलो सजाना शुरू करते हैं। ये देख छह इलेक्ट्रॉन भर दिए यहाँ पर, एक दो तीन चार पांच छह। बोलो पेयरिंग होगा कि नहीं? आइए अलग से पेयरिंग कर लेते हैं। तो पेयरिंग का मतलब ये हो गया। अब आपके पास बोलो कितना डी? दो डी, एक एस, तीन पी। शुरू कर। D two S P three, square bipyramidal या ऑक्टाहेड्रल, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, आया बात समझ में? ठीक, समझ में आ रहा है? चलिए आगे बात करते हैं। अगला कौन सा मॉलिक्यूल था? ये था, यही है ना? बता यहां पर इसका ऑक्सीडेशन नंबर, यही इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा। इस बार फिर से छह इलेक्ट्रॉन फिलअप करेंगे, बोले इस बार पेयरिंग होगा कि नहीं? नहीं होगा। मतलब अब एक घर वहां, दो तीन चार पांच और छह घर ले लिए। ये छह घर कौन हुआ बेटा? तो बोल answer sp3 hybridization sp3d2, geometry octahedral मतलब स्क्वायर बाइपिरामिडल, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चार, मैग्नेटिक बिहेवियर पैरा, बोल मैग्नेटिक मोमेंट कितना आया? Root twenty four, root twenty four तो आया सबका, समझ आया बेटा? आइए अगला क्वेश्चन पे बात करते हैं। ठीक है, प्लेटिनम, बोल यहां पर प्लेटिनम का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू, कॉन्फ़िगरेशन कैसे पता करिए? फाइव डी एट आएगा। हाँ, निकल का ठीक नीचे आपको ये मिलेगा। निकल बेटा थ्री डी एट है, निकल के नीचे कौन है? पैलेडियम, उसके नीचे कौन है? प्लेटिनम। तो एकदम थ्री डी को पकड़ कर रखो, उसके नीचे आपको अपने आप मिल जाएगा। क्लियर? अब ये बोल थ्री डी एट का मतलब ये डायग्राम, अच्छा रुक जाओ, उस डायग्राम से पहले बोलो स्ट्रॉन्ग लिगेंड की वीक लिगेंड? बोल बेटा, आप फाइव डी पे बात कर रहे हैं, थोड़ी देर पहले बोले थे जब फोर डी का मामला होगा, फाइव डी का मामला होगा, हर लिगेंड तो बोल डी का आठ इलेक्ट्रॉन, अब थोड़ा सा स्पीड बढ़ा, आठ इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होगा? पेयरिंग होगा, तो पेयरिंग होगा तो चार पेयरिंग कर लिया। अब वहां से घर पकड़, एक दो तीन चार, ये कौन है? डी है, ये एस है और ये दो बार पी आया, तो आंसर शुरू करते हैं DSP two, geometry square planar, unpaired electron, कोई है? यहाँ डॉट से रिप्रेजेंट कर रहे बेटा, थोड़ी देर पहले क्रॉस दिखा रहे थे तो अभी डॉट चल रहा है, मतलब मैग्नेटिक बिहेवियर। और बोल क्लियर है? चलिए बात करते हैं। अगला कौन दिए थे आपका क्वेश्चन? पीडीसीएल फोर, यही था ना? ये सारा पता करना शुरू करते हैं। बोल मतलब बोले ना three D eight, four D eight, five D eight. अब ये बोल स्ट्रॉन्ग लिगेंड की वीक लिगेंड? भाई फोर डी की बात हो रही है, स्ट्रॉन्ग के तौर पे बिहेव करेगा, तो फिर से खेल देख तो ऐसी होगा। देख तो हो गया, चार पेयर बन गया। कितना घर चाहिए, कितना कितना लिगेंड है? चार, एक दो तीन चार। एनी डाउट आया समझ में? इस पे असाइनमेंट भेजने वाले बेटा बनाइए, और इसके पहले जो असाइनमेंट दी थे उस पर बातचीत करना, ठीक है? अब ध्यान से सुनो।